वेल्वफेंद्स वेल्कोम बैक टू माईग काुम हैं देखिये आज हम बलैंकेट बनाएंगे लडु सकते लिए फूरी यूल हमसे भीकट बनाएंगे इसके लिए देखियों हमने टू कलर हो मरजेन्टा और इंटी ए और जिएर नमबर हैं ॥ न. लेंकेट बनाएंगे वह हम जीरो एक दो नंबर का नजी के लिए बनाएंगे जीरो से लेकर एक और दो तक के लिए देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर ग्रीन कलर ले लेते हैं और ग्रीन कलर से हम सबसे पहले देखिए एक नोट लगा लेंगे और यहां पर हम चेन बना लेंगे नोर्मल चेन बनानी बहुत टाइट हमें चेन नहीं बनानी है यह देखिए एक चेन तो आ गई हमारे पास नोट लगा ले हमने 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 यह देखिए बिल्कुल नोर्मल हाथ से हमें चेन बनानी है और टोटल हम यहां पर यह देखिए 34 चेन बना लेती है चेन बनाने के बाद फिर दिखाएंगे यह देखिए 34 चेन हमने इसमें बना ली है अब देखिए यहां से हम इसको बनाना शुरू करते हैं यह देखिए इस तरह से धागा लेंगे और देखिए एक चेन छोड़ देंगे नेक्स चेन के अंदर यहाँ पर हम इसमें सिंगल क्रोसिया बनाएंगे और थोड़ा सा में लूज सा ही बनाना है बिल्कुल टाइट हमें सिंगल क्रोसिया यहाँ पर नहीं बनाने हैं यह देख चेन स्किप नहीं करनी है इस तरह से बनाते हुए पूरी रो हम कम्प्लीट कर लेंगे हर एक चेन में एक-एक सिंगल क्रोश या बनाते हुए चेनcribing तो चलिए पूरी रोह कंप्लीट कर लेते फिर दिखाते हुए जब पूरी रोह बनाकर कंप्लीट कर लिए हमने सिंगल क्रोश या से अब लास्ट में हम इसमें दूसरा को लिग लगाएंगे ओ और दीखिए यहां से सबसे पह alone सिंगल क्रोश हैं बनाएंगे यहां से हम लूप उठ़ेंगे लेंगे इसको कंप्लीट नहीं करेंगे तो जब देखिऎ हब ऑलुप निकार लिया अब इस कमप्लीट करेंगे हम इस दहागे के साथ in यहां से इपटर्ण करना है और जो यह दहागा है फ्इक वाला सो फिक इसको हमें साथ में रखना है इस दागे को हम इस तरह से इसके साथ में रखेंगे क्योंकि हमें हर रो के बाद कलर चेंज करना है देखिए यहां से तो सबसे पहले हम इस दागे को इस तरह से पकड़ कर यहां से एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इसके बाद नेक्स चेंड के अंदर सिंगल क्रोश्या लेकिन इसको हम complete नहीं करेंगे जैसे हमने यहां से लूप उठाया है अब यहां से हम एक लूप उठाएंगे और इनको हम दो को एक साथ बंद कर देंगे फिर यहां से हम एक लूप उठाएंगे और यह देखिए धागा हमारे साथ है फिर नेक्स चेन के अंदर से लूप उठाएंगे और तीनों को एक साथ बंद कर देंगे फिर दिखिए यहां से उठाना है एक लूप और एक आगे वाली चेन से लिखिए तीन थागे हैं प्रूंब डिखिए फिर समय जगह से हम उठाएंगे एक लूप फिर नेक्स झेन के अंदर से एक लूप और फिर इनको बंद कर देगे देखे फिर यहां से इसको बंद नहीं करना है फिर आगे वाली चेन से एक लूप उठाएंगे और देखे इसको बंद कर देखे पूरी रोह हमें इसी तरह से बनानी है पहला लूप तो हम यही से लेंगे सेम जगे से और जो दूसरा लूप निकालेंगे उसको हम अगली चेन से निकालेंगे यहां से लूप लिया फिर आगे वाली चेन से लूप देखे बहुत ही आसान है यह इसमें बिल्कुल भी जंजट बंजट कुछ नहीं देखे यह देखे इस तरह से हम पूरी रोह कंप्लीट कर लेते हैं और देखे यह धागा हमने इसके साथ रखा है यहां से एक लूप लिया फिर आगे वाली चेन से लूप लिया और इनको एक साथ बंद कर देंगे फिर सेम जगह से एक लूप लिया फिर आगे वाली चेन से एक लूप लिया तो यह देखे इनको बंद कर देंगे तो यह पूरी रोह हम इसी तरह से कंप्लीट करते हैं यह देखें लास्ट में हम यहां तक आ गये हैं दीखें लास्ट में हम यहां भी एक लूप निकालेंगे और एक लूप हम यहां से लास्ट वाली चेन से उर्दी खिल को हम एक साथ बंद कर देंगे, अब यहां से हम यह इसमें ग्रीन कलर लगाएंगे, यही से हमें वापिस होना है, अब फिर से यह धागा इसके साथ लेकर जाएंगे, यह देखिए इसके उर्टी साइड है, इसको आप सीधी साइड से भी रख सकते हैं, तो भी बहुत अच्छा लगता है, देखिए, तो अब यहां पर ग्रीन कलर लेंगे, यह धागा साथ में है, एक दो रो आप बना लेंगे, तो आपको थोड़ा हाथ भी आपका सेट हो जाएकर कोई भी प्रोब्लम नहीं होगे, देखिए, सबसे पहली चेन में से, एक सिंगल क्रो करोसिया, और नेक्स चेन के अंदर से दूसरा सिंगल क्रोसिया, दोनों के एक साथ बंद करतेंगे, यहां से लूप लिया, फिर आगे वाली चेन से, एक तो फटा-फट यह होता चला जाता है, इसमें ना काउंट करने का जंजट ना कुछ, यहां से एक चेन है, जो इसके से लूप निकाला, फिर आगे वाली चेन से, और एक साथ बंद कर दिया, इस तरह से, और जिन्हों ने अभी अभी करोसिया चलाना सीखा है, देखे, उनको भी कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी, बहुत आसान सा डिजाइन है, उनके लिए भी, यह देखे, और यह भी नहीं है, कि सिंगल करोसिया है, तो यह थीरे थीरे बनेगा, हाथ इसमें बड़ा जल्दी जल्दी चलता है, क्योंकि इसमें हमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना होता, पूरी रो बना लेते हैं, यह देखे, ग्रीन कलर से भी इसको हमने यहां तक बना लिया है, और यह मरजेंटा जो धागा है, देखे, इसको हमने साथ में रखा है, बस यह धागा हमें साथ में रखना है, बाकी, तो बहुत ही इजी डिजाइन है, यह देखे, यहां से इसको बनाया, फिर इस चेन के अंदर इस तरह से, आप किसी भी साइज में इसको इसी तरह से बना सकते हो, कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी, क्योंकि इसमें चेन वाला कोई जंजट नहीं कि इतनी चेन पे इतना होंगे, और यहीं से वापिस होंगे, बस यह धागा हमें साथ रखना है, यह देखे, देखे, इस तरह से हम इसको थोड़ा सा और बना लेते हैं, और बनाने के बाद, फिर आपको दिखाएंगे, कि आगे समें हमें और क्या करना है, यह देखे, दोनों साइड से सेम तरीके से बनेगा, इस साइड यह मरजेंटा कलर देखे, ऐसा दिख रहा है, और इस साइड यह ग्रीन कलर ऐसा दिख रहा है, यह देखे, बहुती सुदर साइड डिजाइन तयार है यह डबल साइड डिजाइड है देखिए किसी भी साइड से आप इसको पैना सकते हो अपने लड़ोगों पालची को इस डिजाइड को आप किसी जैकेट स्वेटर कार्डिगन में भी डाल सकते हो और देखिए दोनों साइड से यह सेम दिखाई देता है यह देखिए इस साइड यहां यहां देखे लिए दूसलेके लेकिन दूसलिट को दोनों साइड में अधा, यहां यां को यह कई ज़ले उभाट यह रहा दो बेहां या रां आखेथा जया आए, buffalo आखे hey कुय तो यहां से इसक इससे आउट-लाइन देनी हैं है तो यह आ से मने इसको शुरू okay तो इससे इसमें हुड़ी लगाएंगे चॉट अब हमनें हमने मजबूरी के अगर चैने ना ऑकत नहीं ह्या है een few आडएन्य ज़ू से दागा कट करें भी ना तो मैं ऐसी इसको एड़ेस्ट कर लेती हूं तो देखिए हम इस तरह से धागे को सिलिप कराके इस कोर्नर तक लेकर आएंगे इस तरह से चलिए धागे को हम यहाँ पर लेकर आते हैं देखे धागे को हम यहाँ पर लेकर आए धागे को थोड़ा सा में लूजी लेकर आना है टाइट नहीं लेकर आना एक बार हम इसको दिखाते हैं कि इसमें हमने कितनी रो बनाई है देखे एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा टोटल हमने इसमें ग्यारा रोग बनाई है तो इसके आप आउटलाइन बना लेते हैं अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम इसके आउटलाइन इस तरह से बनाएंगे कि ये दोनों साइट से दिखाई ना दे, इसमें कोई धागे वागेरा तो देखे, यहां कोर्नर से इस तरह से हम एक लोग उठाएंगे एक, दो, तीन, तीन चेन बना ली और सेम जगे हम दो डबल क्रोसिया बनाएंगे एक तो थिरी की चेन हो गई, एक डबल क्रोसिया, एक डबल क्रोसिया और बनाएंगे अब इसके बाद बनाएंगे हम तीसरा ट्रिपल क्रोसिया, लास्ट में हम एक ट्रिपल क्रोसिया बनाएंगे देखें, इसको 1 बार बंद किया, 2 बार और यह 3 बार, तो यह हो गया, ट्रीपल क्रोसिया, अब इसको हम इस तरह से देखेंगे, रख कर, तो दीफिनद हम यहां से, सिंगल क्रोसिया से, इसको इस तरह से जोइट करेंगे, इसके बाद 1, दो, तीन तीन चेन बना लेंगे और फिर सेम जगे हम दो डबल क्रोशिया और इसके बाद एक ट्रिपल क्रोशिया फिर इस तरह से रख कर देखेंगे इसलिए पिश्टी से देखें यहां पर हम इसको जॉइन कर देंगे एक दो तीन तीन चेन बना लेंगे दो डबल क्रोशिया बनाएंगे और तीसरा बनाएंगे हम देखें ट्रिपल क्रोशिया यह देखें तो यह आउटलाइन यहां से लेकर यहां तक और यहां तक इसके हम बना लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह देखें इसको हमने इतना बना लिया है इसके आउटलाइन बना लिया है और यह देखें दोनों साइड से सेम बना है अब इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहां पर एक यह देखें मार्क कर लेंगे क्योंकि अब यहां पर हमें इसके हुड़ी के जो डबल क्रोस्या है वो उठाने है और इस तरह से हम मार्क कर लेंगे देखिए यहां पर हमने मार्क कर लिया अब पांच डबल क्रोश्य हमें इस साइड से उठाने है और पांच हमें इस साइड से उठाने है देखिये इसको हमने इतना बना लिया है हमने मार्क करके दिखाया था इसके सेंटर से हमी मार्क कर लेना है और 5 डबल क्रोश्या इससाइड से उठानी है 5 इससाइड से टोटल हमे도 10 डबल क्रोश्य करेंगे तो पिल्कुल दोनों साइड यह बराबर है तो टू रो तो हमने बना ली इसकी डबल क्रोश्या से और जो थर्ड रो है उसको हमने हाप डबल क्रोश्या से बनाया है डबल क्रोशया से नहीं बनाया है अब ये धागा कट कर लेंगे ये देखे दो लाइन हमने डबल क्रोशया की बनाए और जो थर्ड लाइन बनाए हमने आप डबल क्रोशया की विनाई, दस डबल से के उपर तो इस दागे को थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करेंगे जो इसकी सीलाई के कामाएगा देखिए धागा हमने डाल लिया है सुहीं पे और इसको इस तरह से सील देंगे थोड़ा सा में फिनीसिंग के साथ सीलना होगा था कि हम इसको किसी भी साइट से पहना सके तो यह कोशिस करनी होगा देखिए इस तरह से हम इसको सील लेंगे इस तरह से इसको सीलने के बाद फिर आपको दिखाते हैं अनि देखिंक हमने इसकी सील दी आप अब इसकी आउट लाइन हम और बना लेते हैं उपर से मर्जेंटा कलर से ही बनाएंगे तो देखिए यहां से हम इसमें धागा लगा लेंगे इस तरह से और हर एक चेन में हमें एक-एक सिंगल क्रोसिया बनाना है इस धागे को हम साथ में दबा लेंगे यह देखिए सिंगल क्रोसिया से इसकी आउट लाइन हमें बनानी है इस धागे को अब यहां पर हम कट कर देते हैं देखिए धागा हमने इसका कट कर दिया एक्स्ट्रा देखिए यहां तक तो हमने सिंगल क्रोसिया बनाया अब जो एक कैप वाला पार्ट है यहां पर आएंगे इस तरह से धागे को जोइंट करेंगे और दो चेन बना लेंगे और यहां पर हम देखिए हाप डबल क्रोसिया बनाएंगे यहां पर एक ही दो की चेन हो गई हाप डबल क्रोसिया अब जोए डबल क्रोसिया इसके ओपर हाप डबल क्रोसिया यहां पर फिर हाप डबल क्रोसिया यह देखिए कैप की आउट लाइन हमें हाप डबल क्रोसिया से देनी है अब लास्ट में हम यहां पर एक लूप उठाकर इसको स्लिप इस्टिस से इस तरह से जोइंट करेंगे फिर एक चेन बनाएंगे और फिर से देखिए हर एक चेन में हम एक-एक सिंगल क्रोशिया से इसको कम्प्लीट कर लेंगे इसको कम्प्लीट कर लेते हैं यह देखिए इसकी आउटलाइन हमने बनाकर कम्प्लीट कर लिए है और दोनों साइड से आप इसको किसी भी तरीके से देखिए पहना सकते हो इस साइड से भी और इस साइड से भी देखे और यहां पर इसमें यह देखे काना जी को आप पहना कर और इसके साइज को सैट कर लीजे और देखे इस तरह से यहां पर चीट बटन जरूर लगाए जहां भी आपका साइज काना जी का सैट हो जाए इसको साइज को सैट कर लीजे और डोरी वगेरा इसमें आप बिल तो यह हमारे काना जी को देखिए अच्छे से कवर कर लेगा इस तरह से पहनाने के बाद